है अग्या आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों से बात करूंगा कैसे आप लोग आई प्रेक्टिस करके महीने का हजार डॉला कमा सकते हो हजार डॉला का मतलब होता है महीने का सतर सास्तिय जार रुपे कैसे एक यंग लॉयर पैसे कमा सकते है देखिए आज की टाइम में सबसे बड़ी चीज़ ओंने पैसे कमाना है पहले की टाइम में होसा ता कि अब बन पैसा कैसे कमाने के आज के अधे पुरे जीवन मर के अंदर तो अंदर क्या होता है दूसरी चीज कैसे आप कमा पाऊगे कौन-कौन से स्किल्स आपको एक्वायर करनी है और किन-किन चीजों को आपको फॉलोग करना है सारी चीज में आपको वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ देखिए सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ स्कोप से अगर आपको आई-प्यार के अंदर पैसा कमाने न हजार डॉलर पर मंद कमाने तो एस चीज को समझ जाओ वैल्यू एडिशन यह स्पैसिफिक स्किल्स को करना जो इंटलेक्शल प्रॉपर्टी की अटॉनिस होते हैं लॉयर्स होते हैं जिनको 10-15 साल का एक्सपिरियंस होता है और लिटिकेशन उनकी काफी चलती हाई-कोड, सुप्रिंग कोड के अंदर वो पर हेरिंग चार्ज करते हैं 2-3-5-0 रॉपरे बट पॉयंड कैस्यां। क्या आप लोग इन्टा चार्ज पर पाऊगें नहीं और कोईُ sagt़ को और देखते हो प्राप्रिंग मरे कंशा करूं को देखेए 6-0 परॉपरेशन होता है nelle एक्सपिरियंग मिरे इसलों पर नहीं करती हैं वह देखती है latin को जिनकी एच 40 एयर्स 45 एयर्स 50 एयर्स हो जिनसे वह results लेकर आपाए code से हरे कंपनी को experience lawyer चाहिए और experience lawyer जादा में पहेंगा charge करते हैं वाट उनकी life में भी एक struggle रहता है शुरुबात में उनको पैसा नहीं मलता शुरुआत में लिटिकेशन में बहुत कम रेट्स में काम करते हैं, स्ट्रगल करते हैं, हाड़ वर्क करते हैं, क्लाइंट के लिए रिजर्ट लेकर आते हैं, तब जाके वो आगे लाइफ में जा पाते हैं, अब ऐसा यंग स्टुडेंट और आप कैसे कमा होगे, आप सतर से असी हजार रपे परमन कमा सको, देखिए, ये वीडियो ओने स्टुडेंट के लिए जो हाड़ वर्क करना चाते हैं, अगर हाड़ वर्क नहीं करना चाते हैं, इनोवेट नहीं करना चाते हैं, वही जॉब माइंसेट वाली मान सकता हैं, तो आप आगे नहीं बढ़ पाओगे, इस चीज़ का अच्छे से ध्यान दखना, सबसे पहली चीज़, जो स्किल्स आपको एक्वाइर करनी हैं, वो है, ट्रेडमा कॉपीराइट सर्च रिपूर्ट, आप लोग क्या कर सकते हो, बहुत कम रेट्स में उनको बता सकते हो, कि सर, हम आपके लिए सर्च रिपूर्ट बनाएंगे, ट्रेडमाइक और कॉपीराइट की, यह रिक्वाइट क्यों है, देखिए, सर्च रिपूर्ट के बाद ही है, वोई भी अटॉनी बता सकता है, कि कितने ज़्यादा चांसे से, ट्रेडमाइक है रजिस्टर होने की है, वो इस चिमलर ट्रेडमाइक, और लेड़ी मार्केट हैं अविलेबल तो नहीं है, अगर आपको अच्छे से ट्रेडमाइक की सर्च रिपूर्ट बनाना आती है, तो फर्म में आपकी काफे अच्छे डिमांड होगी, ध्यान अखना इस चीज़ का, सर्च रिपूर्ट का फिर होता है, ऐसा नहीं होता कि हम आलना गये, सर्च रिपूर्ट बना के फर्म को दे दी, उनको चीए कंक्लूर्जन, कंक्लूर्जन के हम निकल कराया, वो भी उसके अपको ड्राउ करना पड़ेगा, वो आपको सीखना पड़ेगा, और इस चीज़ का ध्यान अखना, ट्रेडमांक सर्च रिपूर्ट है न, कई शुड़ेंट सोचते हैं, बहुत मामुली सा काम है, छोटा सा काम है, एक ट्रेडमांक उठाया, उससे मिलता जूलता ट्रेडमांक ढूंडा, और सर्च रिपूर्ट बना के दे दी, वो आदे गंड़े का काम है, उसके लिए वैल्ली जनेरेशन नी होरी है, अब आपको कोई पैसा नी देगा, अल्टिमेटल आपको बताना है, कौन-कौन से मांक, हमारे मांक से मिलते जुलते मांक भी हैं, अगर दो-तिन वर्ट का मिलकर एक मांक बन रहा है, तो वहाँ पे आपका कंग्लूजन अच्छा ड्राउ होना चाहिए, आपको उसका भी सर्च करना आना चाहिए, तो उसका मोलते हैं, परफेक्ट सर्च रिपूर्ट, उसके बाद, डॉमेंट नेम डिस्प्यूट, अब ये क्या होता है, देखिए, पहले सारे बिजनस ऑफलाइन थे हैं, अब बिजनसेस ऑउनलाइन हो रहे हैं, कोवीट का टाइम आ गया, समय बदल रहा है, रिमोट वर्क, अब हुआ क्या, इतने सारे डॉमेंज मार्केट के अंदर, अउनलाइन बिजनस चालो हुआ है, तो वहाँ पर क्या डिस्प्यूट भी आएंगे, वहाँ, अमुल डिस्ट्रिकुशन दे रहा है, उन्होंने जाके फटा फट वहाँ, वहाँ बुकिंग कर दी, पैसे ऑनलाइन जबा करा दिये, बहाद में वह वेबसेट हो गई, जो मालिक था वेबसेट को तो पैसे लेके निकल लिया, अल्टिमेटली अमुल को दिक्कत खड़ी हो गई, वहाँ पे, अमुल वालों ने केस फैल करा उस डोमेन ओनर की उपर, कहीं बार क्या होता है, कहीं लोग ऐसा डोमेन ले लेता है, जो किसी और का रेजिस्टर् ट्रेडमार्क होता है, इंच के चलते हैं, काफी सारे जो ऑनलाइन वेंचर्स हैं, कंपनी से, डिजिटल मांगेटिंगी कंपनी से, टैक कंपनी से, वो लोग डोमेन नेम डिस्प्यूट के लाइज को हायर करती हैं, जो इसके अंदर एक्सपर्ट हो, इंबस्ट्री के अंदर, हमारे पास भी काफी सारे क्लाइंट्स आते हैं, जिनको डोमेन्स में काफी ज़्याद दिक्कत आती है, एंड में डिस्प्यूट क्रीट हो जाते हैं, तो वहाँ पे प्रॉपर एडवाईस करना, डोमेन नेम को ऐसा वर्ड मांग रजिस्टर कराना, काफी ज़्यादा ज़रूत पड़ती है, इन टेक कमपनीज को, उसके बाद, पैरा लीगल वर्क, अब ये क्या है, देखिए फ्रेंड्स, पैरा लीगल वर्क के अंदर क्या होता है, आप इंडिया में बैठे-बैठे, कहीं पे भी, पैरा लीगल ली किसी दूसरी फर्म के लिए वर्क करेंगे, इसके अंदर फायदा कहे रहता है, फर्म्स को, एक तो उनको आपको लैप्टॉप नहीं देना, लैप्टॉप दे रहें तो ठीक है, कहीं बार फर्म्स नहीं देती है, अगर आई-पी-आर के अंदर, मान के चलना हो, 15-25 जार लुपर से यादा नहीं देंगे, किसी सूरत में नहीं देंगे, और आप प्रैक्टिकल बता रहो, गज़र इंफर्मिशन नहीं दूँगा, तो इन फर्म्स से शुरुवात मीं आप बात कर लो, किसरा आप जित्ता काम दोगा ना महीने में आपको करके दूँगा, बट मैं और भी फर्म्स की साथ जॉप करूँगा, इंडिपेंडेंट प्रैक्टिस भी करूँगा, बट आपके लिए पैरा लिगल पूरा सब्ट और पूरे टाइम अवेलेबल रहोंगा, तो वहाँ से क्या होगा, अगर आपने तीन-चार फर्म्स फगड़ ली, एक फर्म से आपको 15-20 जार भी आ रहा है, तो महीने के 80 जार होगा, इसको बोलते हैं इंटाबिन और चिप दिमाग लगाना, उसके बाद, एक फर्म से एक्सपेक्टेशन रखोगा ना, कि आप 80,000 रुपए दो, वो नहीं देगा कोई भी, 15-20 में सब रेडी हो जाएंगे, तो उसी सबसे दिमाग लगा लो, उससे बात कर लो, कि मैं और भी फर्म के साथ काम करूँगा, आपका डेटा लीक नहीं होने दूगा, इंफर्मेशन लीक नहीं होने दूगा, प्लस, इंडिविजल प्रैक्टिस करूँगा, आपको कहीं इशू नहीं आएगी, प्लस हर समय आपका काम टाइम पर डिलीवर करके दूगा, फिर आता है ट्रेडमाग फाइलिंग करना हुआ, इन सब के बहुत सारे काम आपको मिल जाएंगे, अब आउट्सर्स करा सकते हो खुद के लिए, पेटेंट डॉक्मेंटेशन प्रिप्रेशन यह क्या होता है, यह बेसिकली वैसे है तो पेटेंट एजेंट्स के लिए ही, बनाना आता है, या किसे से बनवा के ही फार्म को दे सकते हो, तो उनके लिए वो भी बेटर है, तो उसके लिए आपको पेइमेंट मिल जाएगा, बट वही है, पेटेंट के अंदर भी 30-35,000 से यहादा नहीं मिलते हैं, दो-तिन फर्म पकड़नी बड़ेगी तवस्ती जारपय तक जाओगे, प्लस आसत इंडविज्वल प्रैक्टिस भी डवलप करनी बड़ेगी, ने तो देखो सबसे बेस्ट आप्शन है, फर्म को पकड़ो, इंडविज्वल प्रैक्टिस करोगे तो क्लाइंट्स पकड़ो, उनको सैटिस्फाइ करो, टीम बिल्ड करो, बहुत दुकसान है, क्योंकि उसमें आपको आउट्विट नहीं आएगा, फर्म ने आपको काम दिया, पर मत आपको सैलरी आरी है, और दो-तिन फर्म हैं, तो आपको अच्छा खासा पेमेंट मिल रहा है, कॉपीराइट फाइलिंग, ये भी काता है, कॉपीराइट आपको अच्छा से फाइल करना आता है, क्लाइटी रहती है उनको भी पदाए कि असी पसंट हमें मिल रहा है val감이 को लेकर रार है रेपुटेशन की 27 पसंट को जा रहा तो आपको पर क्लाइंट पर पैसा मिल जाएक तो अच्छा चैक आपका हर्मिन ही इन बने बनता उनको पर पाइसे स्टार्ट अप सोते हैं इनको आई का लोड की जरूत पड़ती है पैसा नहों रहे के कारण अच्छे लोड को हाय नहीं कर पाते हैं अब वो किसी सा आउट्सूर्ट भी करना तो महंगा पड़ता है तो वहां पर आप उनको रिमोट वक का ओफर दे सकते हो पर अच्छी से ज्यादा पर दस से पंद्रास अच्छे से ज्यार नखना अगर पगड़ेंगा और स्टेड़ में और अल्लिमिटिड लीगल कंसल्टिंग दे सकता हूं उसमें जा टाइम नहीं लगता है एंगर ने लगता है कोई सामने आला टाइम अपना इंवेस्ट करेगा आपसे बार बात करने के अंदर और इसमार राउंड आप दस हजार रुपे पर मंत एक क्लाइंट से चार्ज कर सकते तो दस चार्टप पकड़े एक लाग रुपे हो गया और कोई आपको यह बोलता है क्लाइंट से इतना नहीं आ रहा है तो फ़रा लीगल वक पगड़ लेता हूं फिर आठीवी चीज कि आप पैसा कैसे कमा सकते हो टीचर बनके अगर आप एक आई-पी लॉयर हो इंटलेक्सिल प्रपरटी के अच्छी नॉलेज हो तो आप कोर्सिस बना सकते हो बुक्स लिख स लाइंट से जिनको सर्विसे देता है उन्हें तो अपने शुरुवात इससे करी न किस से कोचिंग इंस्टीट के लिए नोड बनाके शुरुवात चोटी होती है शुरुवात ने पैसा काम आता है इस चीज को समझना हो सकता है किसी कोचिंग इसी काम कर रहे हो कॉलेज के कर रहे हो वो 20-25 जार रुपी दे आपको अपका क्या आपके तो स्किल्स बढ़ रही है एक बार स्किल्स बढ़ी स्किल्स में इंप्रूमेंट आया थोड़ा आपको ग्रोथ दिखा चीजे समझ में आई और क्या बात वहीं से आपको उन्हें बड़ा क्लान ट्रफर कर दिय है किसी फमपर रचांटेंट होते हैं लॉयर्स होते हैं इंटलेक्टिल्स पोपरटी ना प्रेक्टिकल चीज बता रहो रहो रेफरेंस यह बहुत तगड़ा चीजह अगर मैं किसी फर्म में अपलाए करता हूं वहां मुझे 30-40,000 पर मिल रहे हैं वहीं पर किसी एक बड़े अर्टाउनी ने मुझे कहीं पर कर दिया वह कंपनी हो सकती है फर्म हो सकती है तो वहां पर पैके सीधा डबल ट्रिबल होता है मैं को भी काफी लोगा ने जगा रैफर कर र यहां पर मैं काम कर रहा था वह काम ने बहुत अच्छे से प्रस्व कर रहा था पैके और भी यह तो बहुत बहुत बड़ा के लोगा तो अब को एक यास फर्मस के पार्टनर्स को पता तो वहां 4 पैसा बनेगा आपको अच्छा करता हूं यह वीडियो आपको पसंद आ जोगी प्लीज इस वीडियो को लाइक करके जाना चैनल को फटा फट से सब्सक्राइब कर दो कि जैसे ही मैं ऐसे काम की इंफॉर्मेशन और वीडियो लेकर आओ आप लोगों को तुरत उसका नोटिफिकेशन मिल जाए